आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 2 history honours का पेपर 4। पेपर 4 का ये चैप्टर 3 है और जापान में साम्राज्यवाद हम लोग पढ़ रहे थे और ये चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो गया था। अब इसका हम लोग objective question देखने वाले थे, इसका objective question हम लोग देखने वाले थे। तो अगर आपने चैप्टर 3 तक नहीं देखा है तो उसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से देख सकते हैं, या इसी चैनल पर प्लेलिस्ट बना हुआ वहाँ से भी देख सकते हैं। अब ये चैप्टर 3 के बाद लगभग 3 से 4 गो चैप्टर और इस, इसमें ब-, बचा हुआ है और उसके बाद नया बैच चालू होगा। नया बैच कैसे चालू होगा कि पेपर 3, आपको पता है कि BA part 2 में पेपर 3 और पेपर 4, अगर history honours है आपका तो दो गो पेपर आपको, आ, History का ही दो पेपर देना पड़ता है, दो पेपर का परीक्षा देना पड़ता है। और उसके बाद सब्सिडी और कंपोजिशन का पेपर का जो, आ, पेपर आपका होगा जिस सब्जेक्ट का होगा उसका एग्जाम देना होता है। तो अच्छा, ये जो पेपर 3 है और पेपर 4, तो पेपर 3 और पेपर 4 हम पढ़ा दिए हैं। पेपर 3 का पूरा च-, चैप्टर अच्छा तरह से कंप्लीट करवा दिया, कोर्स भी कंप्लीट हो गया है। और पेपर 4 का ही जल्दी 3 से 4 को चैप्टर कंप्लीट होते हैं, इसका भी क्या हो जाएगा, कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। तब दोबारा पुनः अब नया बैच चालू होगा जिसमें पेपर 3 हम पढ़ाएंगे। क्या पढ़ाएंगे, सबसे पहले हम पेपर 3 कंप्लीट करवाएंगे। नया बैच में क्या होगा, सबसे पहले पेपर 3 कंप्लीट करवाया जाएगा और उसके बाद फिर पेपर 4। अब नया बैच में क्या होगा, बहुत कुछ नया रहेगा इसमें, बहुत कुछ पहले चैप्टर कंप्लीट करवाएंगे, जो भी चैप्टर पढ़ाएंगे उसका फिर objective question, सब्जेक्टिव क्वेश्चन और हर चैप्टर का प्रीवियस ईयर पेपर बताएंगे। सभी चैप्टर का बताएंगे कि इस चैप्टर से ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया, इस चैप्टर से ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया और इस बार ये क्वेश्चन आने की संभावना है, ये सब अच्छे से बताया जाएगा। उसके बाद model set, model set Telegram group में दिया जाएगा, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है टेलीग्राम ग्रुप का। तो जब नया बैच चालू हुआ तो ये नए बैच में सब कुछ ये सब रहेगा। तो जल्द ही नया बैच चालू होने वाला है, 6 से 7 दिन के अंदर वो नया बैच चालू हो जाएगा। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं objective question की तरफ। हम लोगों का पहला objective question है, जापान के राजा को किसके वंशज माना जाता है? मतलब किसका वंशज माना जाता है जापान के राजा को? देवता का, सूर्य देवी का, प्रकृति का, डीन में से कोई नहीं। सूर्य देवी का वंशज माना जाता है। वहाँ के देवता को क्या माना जाता है? सूर्य देवी का वंशज, सॉरी वहाँ के राजा को सूर्य देवी का वंशज माना जाता है। वहाँ के राजा को क्या माना जाता है? सूर्य देवी के वंशज। सूर्य को वो लोग देवी मानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, क्योटा का अर्थ क्या होता है? क्योटा का अर्थ उस समय जब पढ़ा रहे थे जापान में साम्राज्यवाद, तो उस समय क्योटा बताए थे, राजा का रथ, राजा का महल, राजा का तलवार है, डी इनमें से कोई नहीं। तो राजा के महल को क्योटा कहते हैं। और आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइए कि इसमें पहले से आपको कितना क्वेश्चन याद था। मान लीजिए 10 क्वेश्चन है ना, इसमें क-, पहले से हम जो चैप्टर पढ़ाए उसमें से कितना क्वेश्चन आपको याद था। 8 गो क्वेश्चन याद है, 7 गो क्वेश्चन याद है, 9 गो है, 10 का 10 याद है। कितना क्वेश्चन आपको याद था ये कमेंट में लिखकर आपको जरूर बताना। तो इसका आंसर हो जाएगा राजा का महल। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि जापान में कौन से धर्म की अधिकता है? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म या डी इनमें से कोई नहीं। तो जापान में बौद्ध धर्म की अधिकता है, ध्यान रखिएगा जापान में कौन से धर्म की अधिकता है? बौद्ध धर्म की अधिकता है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, समुराई, और एक और बात समझिए, जापान में अगर पूछ दिया जाएगा कि बौद्ध धर्म कब आया था तो ये छठी शताब्दी में, छठी सदी में बौद्ध धर्म की एंट्री हुई थी। कहाँ पर? छठी सदी में बौद्ध धर्म की एंट्री हुई थी जापान में। चीन से जापान पहुंचा था बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म खुद से चलकर थोड़े पहुंचे थे, तो धर्म है ये चलकर थोड़े पहुंचेगा। इसके बौद्ध धर्म के अनुयायियों द्वारा कहाँ पर बौद्ध धर्म के अनुयायी गए थे? पहले चीन, उसके बाद जापान प्रचार करते हुए जापान पहुंचे, तो वहां के लोगों ने, वहां के राजा ने भी इस धर्म को अपना लिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म, ध्यान रखिएगा जापान में अधिकता है बौद्ध धर्म की। आगे बढ़ते हैं, समुराई कौन थे? मंत्री, सामंत, योद्धा या डीन में से कोई नहीं। तो ये समुराई थे ना, ये योद्धा थे, यही लड़ाई करते थे, ये योद्धा वर्ग को समुराई कहा जाता था। ये जो योद्धा। और शोगुन कौन थे? इसमें शोगुन भी बताए हैं। शोगुन कौन थे? तो शोगुन सामंत, सामंत या मंत्री होते थे जो राजा के शक्ति छीन लिए थे, मंत्री। और देमियो, एक देमियो भी बताए थे, देमियो। तो ये छोटे छोटे जगहों के जो जैसे छोटे छोटे राज्य के, राज्य के प्रमुख यानी प्रमुख शासक होते थे, ध्यान रखिएगा। देमियो छोटे छोटे राज्य के प्रमुख शासक, उसी में बड़ा देश है, उसी में छोटे छोटे राज्यों के प्रमुख शासक होते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो इसका आंसर जो हो जाएगा समुराई योद्धा थे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन से व्यापारी जापान से व्यापार करते थे? कौन से व्यापारी? अंग्रेज, स्पेनिश, डच या सभी? सभी व्यापार करते थे, अंग्रेज भी, स्पेनिश भी, डच भी, ये सभी कभी कभी आपस में लड़ाई कर देते थे। तो ये सभी, इसका आंसर जो हो जाएगा सभी व्यापारी जापान से व्यापार करते थे। बाद में फिर प्रतिबंध लगा दिया गया स्पेनिशों पर, इन पर प्रतिबंध, डच सिर्फ आ रहे थे, फिर अमेरिका वाले आए, ये सब मतलब आते जाते रहते थे व्यापार। कभी प्रतिबंध लगा दिया जाता था, कभी प्रतिबंध हटा दिया जाता था। जैसे अभी चलता है ना, कभी किसी देश से लड़ाई हो जाती है तो प्रतिबंध लगा दिया जाता है, हाँ इस देश से आ, कोई भी सामान नहीं खरीदेगा या सामान नहीं लेकर आना है। फिर लड़ाई शांत होने पर फिर मित्रता का जब हाथ बढ़ता है फिर वो प्रतिबंध हटा दिया जाता है। तो वो ऐसे भी यहाँ पर भी था, तो सभी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। राजा की शक्ति शोगुन के पास कब चली गई? ग्यारहवीं सदी, तेरहवीं सदी, बारहवीं सदी या डी इनमें से कोई नहीं। तो जो राजा की शक्ति है वो शोगुन के पास में बारहवीं सदी में गई थी। शोगुन के पास मान लीजिए राजा था और राजा से नीचे शोगुन था, शोगुन यानी कि मंत्री, इसने राजा का शक्ति छीन लिया। छीन लिया का मतलब कोई सामान नहीं है कि छीन लिया, और सब कार्यभार यही देखता था, राजा के बस नाम के लिए राजा रह गया और शोगुन, शोगुन की शक्ति हाथ में आ गई, शोगुन सब कार्य करने लगा। और बारहवीं सदी से लेकर अठारह सौ सड़सठ तक यानी उन्नीसवीं सदी तक, अठारह सौ सड़सठ यानी उन्नीसवीं सदी तक ये किसके पास रहा? शोगुन के पास। उसके बाद अमेरिका वालों की मदद से फिर शोगुन से शक्ति छीनकर किसके पास दी गई? राजा को शक्ति दी गई। चलिए तो इसका आंसर जो हो जाएगा, शोगुन के पास शक्ति कब चली गई थी? बारहवीं सदी में यह शक्ति चली गई थी राजा से। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, मेजी कौन था? सेनापति, राजा, मंत्री या डीन में से कोई नहीं। जो मेजी था वो कौन था? वो राजा होता था। जो मेजी था वो कौन था? राजा होता था। राजा को ही मेजी कहा जाता है। इसीलिए जब राजा, तो ये बारहवीं सदी में शोगुन ने तो छीन लिया था, फिर वापस राजा को शक्ति मिला कब? अठारह सौ सड़सठ में। अठारह सौ सड़सठ यानी कि उन्नीसवीं सदी में। यानी कि मेजी इस, इसको क्या कहते हैं? जब दोबारा राजा को शक्ति मिलती है इसको कहते हैं मेजी पुनः स्थापना। पुनः स्थापना यानी राजा की, मेजी मतलब राजा की पुनर्स्थापना हुई कब? अठारह सौ सड़सठ में, जब दोबारा से राजा को शक्ति मिला और बहुत सारे राजा ने अच्छे अच्छे कार्य किए जिससे जापान इतना विकसित हो पाया। तो मेजी कौन था? राजा था वहाँ का। और ये किसकी सहायता से मेजी को शक्ति मिली थी? ये अमेरिका की सहायता से। तो और मेजी का, जो, मेजी कौन था? राजा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? जापान में पहली बार नई शिक्षा नीति कब लागू हुई? अठारह सौ सत्तर में, उन्नीस सौ दस में, अठारह सौ बहत्तर, इन, इनमें से कोई नहीं। तो जो जापान में पहली बार नई शिक्षा नीति जो लागू की गई थी वो अठारह सौ सत्तर में लागू की गई थी, ध्यान रखिएगा। अठारह सौ सत्तर में, अठारह सौ सड़सठ में राजा को शक्ति मिलती, बहुत अच्छे अच्छे काम किए, प्रशासनिक सुधार किया, शिक्षा में सुधार किया, बैंकिंग प्रणाली सुधार किया, बहुत सारी चीज़ें ऐसे सुधार की जिससे जापान विकसित हो पाया। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा नई शिक्षा नीति अठारह सौ सत्तर में लागू की गई थी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? जापान में बैंकिंग प्रणाली की शुरुआत कब हुई थी? जापान में जो बैंकिंग प्रणाली की शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? अठारह सौ सत्तर में, उन्नीस सौ दस में, अठारह सौ बहत्तर में, डी इनमें से कोई नहीं। जो जापान में बैंकिंग प्रणाली की, जो बैंकिंग की शुरुआत हुई थी वो अठारह सौ बहत्तर में हुई थी, ध्यान रखिएगा अठारह सौ बहत्तर में जापान में बैंकिंग प्रणाली शुरू अठारह सौ बहत्तर में शुरुआत हुई थी बैंकिंग प्रणाली का। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? जापान कब पूर्ण रूप से साक्षर हुआ? अठारह सौ सत्तर में, उन्नीस सौ दस में, अठारह सौ बहत्तर में, डी इनमें से कोई नहीं। तो जापान पूर्ण रूप से साक्षर उन्नीस सौ दस में हो गया। अठारह सौ सत्तर में नई शिक्षा नीति लागू की गई और उसके बाद उन्नीस सौ दस तक पूर्ण रूप से जापान साक्षर हो गया, सभी लोग पढ़े लिखे हो गए। चालीस वर्षों के अंदर पूरे जापान को पढ़ा दिया गया। पहले भी लोग पढ़े लिखे थे लेकिन पूर्ण रूप से साक्षर जब राजा के शक्ति आया राजा के पास तो उन्होंने नई शिक्षा नीति लागू की और उसके बाद चालीस वर्षों के अंदर ही पूरा जापान शिक्षित हो गया। तो चलिए ये खत्म हो गया, हमें लगता है समझ में आ गया होगा। और जल्द ही आप लोगों का नया बैच चालू होने वाला है, तो ध्यान रखिएगा नया बैच इसी चैनल पर चालू होने वाला है। जल्द ही नया बैच, नया बैच चालू होने वाला है, नया बैच चालू होने वाला है, बिल्कुल फ्री रहेगा वो। तो हमें तो समझ में आ गया होगा। इसमें अभी और भी objective question है, तो हमें तो समझ में आ गया होगा। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हमें तो समझ में आ गया होगा।